Hello Friends, आज हम डिस्कस करेंगे द Anglo-Saxon period के बारे में, जो कि पार्ट वन है history of English literature and language का। अगर हम पॉलिटिकल तौर पे बात करें तो englishliterature की अगर हिस्ट्री पढ़ते हैं तो उसको हम द Anglo-Saxon period के नाम से जानते हैं। और अगर लैंग्वेज की बात की जाए तो इस टाइम पे द Anglo-Saxon period में जो भी वर्क लिखा गया उसको हम oldenglishliterature के नाम से जानते हैं। तो बहुत अच्छे से मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगी। शुरू करते हैं Anglo-Saxon period. Okay, then the beginning. तो बिगिनिंग में हमें देखेंगे तो ये Craven, C R A V N, Craven, ये इससे आप याद कर सकते हो जो जो भी ट्राइब्स यहाँ पे आई ब्रिटेन में आई। तो सबसे पहले जो केल्ट्स थे वो थे, जिसको ब्रिथॉन्स और गेल्स भी बोला जाता था, वो अप टू 55 बीसी यहाँ तक रहते हैं और ये ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स होते हैं केल्ट्स, जिनको ब्रिथॉन्स भी बोलते हैं और इनको ब्रिथॉन्स बोला जाता था, इसीलिए इस प्लेस का, इस जगह का नाम ब्रिटिश भी पड़ा। उसके बाद रोमन कॉन्क्वेस्ट हुआ और ये fifty five, fifty five B C से लेकर फोर जीरो सेवन ए डी तक। Then Anglo Saxon invasion four hundred seven A D to seven hundred eighty seven A D और वाइकिंग इन्वेजन भी हुआ था seven hundred eighty seven A D और to one thousand sixty six A D. Then Norman conquest begin होता है one zero six six A D तक। ये जो ये तो उसके बाद नॉर्मन कॉन्क्वेस्ट के बाद तो अगला एरा शुरू हो जाता है जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे। तो ये जितने भी इसमें है केल्ट्स आ जाते हैं, रोमन कॉन्क्वेस्ट आ जाता है, Anglo-Saxon इन्वेजन हो जाता है, वाइकिंग इन्वेजन होता है, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। क्या क्या हुआ इनके इन्वेजन के समय, क्या क्या हुआ इनके रूल्स में, क्या क्या हुआ इंग्लिश लैंग्वेज पे क्या क्या असर पड़ा, ये सब कुछ देखेंगे। तो C R A V N से आप अच्छे से याद कर सकते हो। C means Celt, R means Roman, A means Anglo Saxon और we for Viking और एन फॉर नॉर्मन, क्योंकि ये सीक्वेंस में अगर याद रखोगे तो बहुत हेल्पफुल होने वाला है, because इससे से ही क्वेश्चन आते हैं। ओके, then आगे डिस्कस करते हैं केल्ट्स एंड रोमन्स के बारे में और इंग्लैंड कैसा था, इंग्लैंड और इंग्लैंड कैसा था before the English people. Okay, fifteenth century onwards अगर हम देखें तो केल्ट्स और गेल्स माइग्रेट होकर आ जाते हैं, जिसको हम इस प्लेस का यानी कि इंग्लैंड का, ब्रिटिश का ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स मानते हैं। तो यहाँ पे जो रोमन्स थे वो रिपीटेडली इन्वेजन करते रहते थे और रोमन्स में जो जूलियस सीजर थे वो बहुत फेमस राजा थे क्लॉडियस, ये बहुत सक्सेसफुल किंग्स हुए हैं। और कैंप्स, टाउन्स रोमनाइज्ड ने बहुत अच्छे से इनका गुड इंफ्रास्ट्रक्चर देखने को मिलता है रोमन्स के टाइम ऑफ पीरियड में। और मिलिट्री की वजह से पीस भी हमें देखने को मिलती है, रोमन्स ने पीस भी मेंटेन करके रखी और बहुत सारी उन्होंने इम्प्लीकेशन भी की। और रोमन्स अपने साथ लैटिन लैंग्वेज लेके आए थे, तो क्योंकि इनकी जो केल्ट्स थे उनकी जो ओरिजिनल लैंग्वेज थी वो इंग्लिश थी, तो क्या जी ये रोमन्स क्या लेके आए थे, लैटिन लेके आए थे। तो लैटिन का इन्फ्लुएंस हुआ इंग्लिश लैंग्वेज के ऊपर। और साथ साथ ये क्रिश्चियनिटी भी लेकर आए थे, क्रिश्चियनिटी लेकर आए जिसको क्रिश्चियनिटी ने रिप्लेस कर दिया पैगनिज्म को। पैगनिज्म होता है जो किसी भी धर्म में विश्वास नहीं रखता उसको पैगनिज्म बोलते हैं। ऐसा माना जाता है जो सेंट ऑगस्टाइन हुए थे उन्होंने कन्वर्ट किया किंग एल किंग एथलबर्ट को 597 एडी में इनटू क्रिश्चियन क्रिश्चियन रिलीजन। तो आगे देखेंगे तो beginning of the Anglo Saxon period. तो हमने बात की रोमन्स की, रोमन आए थे पहले थे केल्ट्स, उसके बाद रोमन्स आए थे। रोमन में कौन कौन से लैटिन लैंग्वेज साथ में लेकर आए थे, जूलियस सीजर था, ये सब बातें आपने अपने माइंड में रखनी है। और उसके बाद आ जाते हैं Anglo Saxon period. Anglo Saxon period आता है रोमन्स के बाद, रोमन्स के बाद आता है ये पीरियड। और हम इंग्लैंड बोलते हैं ना आज हम, वो जो एंग्लो है ना, ये एंगल, क्योंकि ये बहुत प्रोमिनेंट ट्राइब थी, उसी से ये एंगल लैंड बना जिसको हम इंग्लैंड के नाम से जानते हैं। और ये आफ्टर रोमन्स आई थी ये ट्राइब। ओके, एंग्लो सैक्सन के बारे में अगर हम देखें, बहुत अच्छे से देखते हैं, केल्ट्स जिसको ब्रिथॉन्स बोला जाता था वो ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स थे, वो पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद रोमन्स आते हैं, फोर्टी थ्री से लेकर फोर हंड्रेड टेन एडी तक रहते हैं। इसका जूलियस सीजर फेमस किंग था, क्रिश्चियनिटी लेकर आए थे। At the time of Roman Picts जो स्कॉटिश ट्राइब्स अटैक, तो जब ना रोमन्स यहाँ पे कर रहे थे, रेन कर रहे थे, तब ना स्कॉटिश ट्राइब थी वो बार बार अटैक कर, कर रही थी इस रोमन रोमन्स के ऊपर, ठीक है। तो Roman made a wall, Hadrian Hadrian's wall. तो हैडेरियंस वॉल इन्होंने बिल्ड करवाई थी because ये अटैक हो रही थी, जो स्कॉटिश ट्राइब थी वो बार बार अटैक कर रही थी, उनसे ए, बचने के लिए तो ये रोमन्स ने हैड्रियन वॉल्स बनवाई थी। तो literature की बात करें तो रोमन्स अपने साथ लैटिन लेकर आए थे, जिसकी वजह से लैटिन का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है इंग्लिश लैंग्वेज के ऊपर, यानी कि मोस्ट ऑफली मोस्ट ऑफ वर्क जो लैटिन लैंग्वेज में था। तो जो किंग Honorius said, जो king Honorius said to Celts, you defend yourself because they are going back to Rome. तो वो अब क्या होता है, जो किंग होता है ना, रोमन्स का किंग होता है, वह बहुत अच्छे बार बार उनको मतलब ये ट्राइब्स जो स्कॉटिश ट्राइब थी बार बार अटैक कर रही थी। अब भाई वो उनमें भी इतनी पावर नहीं थी, तो रोमन्स ने क्या किया, आ, आ, किया उन्होंने केल्ट्स को बोला जो ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स थे कि आप अपने आप को डिफेंड कीजिए, हम तो जा रहे हैं रोम में अपने घर, यानी कि रोम में वापस चले जाते हैं। वो किनको छोड़कर, केल्ट्स को छोड़कर चले जाते हैं। तो उसके बाद होता क्या है, तो रोमन्स तो चले गए, उन्होंने तो विथड्रॉ कर लिया। तो अब केल्ट्स तो इतना, जो केल्ट्स इतने ज़्यादा पावरफुल नहीं थे, तो उन्होंने थ्री ट्राइब्स को इनवाइट किया। वो थ्री ट्राइब्स थी एंगल, सेक्सन, जूट्स। ये थ्री ट्राइब्स थी, अपनी हेल्प के लिए केल्ट्स ने इनको इनवाइट किया। तो ये जो इनवाइट थी, इनवाइट की थी जो भी, ये आई थी came from the northern Germany and the Scandinavian by sea. Sea के रास्ते, समुंदर के रास्ते से आई थी ये नॉर्दर्न जर्मनी और स्कैंडिनेविया से। तो जो जूट कांट सर्वाइव लॉन्ग, जो जूट है, जो एंग्लो सेक्सन, हम इस पीरियड को Anglo-Saxon period के नाम से जानते हैं। जूट भी आई थी वैसे तो, मगर जूट इतना लंबे समय तक वो सर्वाइव नहीं कर पाई। तो एंग्लो और सेक्सन बहुत पावरफुल ट्राइब थी, वो बहुत लंबे समय तक उन्होंने सर्वाइव किया ब्रिटिश में। ओके, तो हुआ क्या, एंग्लो सेक्सन आ गए, एंग्लो आए थे नॉर्थन जर्मनी से। ओके, ये आए थे नॉर्दर्न जर्मनी से आए थे, और ये जो लैंग्वेज बोलते थे उसको हम ओल्ड इंग्लिश बोलते हैं। कौन से लैंग्वेज? ओल्ड इंग्लिश लैंग्वेज बोलते हैं। जो एंग्लो सेक्सन दोनों जो लैंग्वेज बोलते थे, ठीक है, उनको Anglo-Saxonperiod लैंग्वेज बोलते हैं। We are knew about this tribe, तो वो हम इन सारी ट्राइब्स के बारे में हम देखते ही हैं। तो ये कैसे जानते हैं, कैसे जानते हैं इन ट्राइब्स के बारे में, एंग्लो सेक्सन के बारे में इतनी सारी नॉलेज हमें कहाँ से गेन हुई? हमें पता चला Ecclesiastical history of the English people by the Christian man named Bede. तो बेड एक क्रिश्चियन मैन थे जिन्होंने वर्क लिखा ecclesiastical history of English people, उन्हीं के वर्क से हमें सारी इंफॉर्मेशन मिलती है एंग्लो सेक्सन के बारे में। तो एंगल कहाँ से आए थे? जर्मनी से आए थे। तो एंगल से ही हमने पहले भी डिस्कस किया था, एंगल, एंगल जो ट्राइब थी, एंग्लो ट्राइब थी, वो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट ट्राइब थी, उन्हीं के, उन्हीं से ये एंगल लैंड यानी कि इंग्लैंड बना। और जो सेक्सन थे वो सेक्सनी नेम प्लेस से आए थे और जूट डेनमार्क से आए थे। ओके, तो Anglo-Saxon period की अगर हम बात कर रहे हैं तो एंग्लो सेक्सन ने क्या किया भाई, वो केल्ट्स ने तो बुला, बुलाया था उनको, भाई क्या कर लो आप हमारी हेल्प कर दो, मगर हुआ क्या, तो ये पासा ही उल्टा बढ़ जाता है। तो केल्ट्स को तो ये निकाल देते हैं, भगा देते हैं, एंग्लो सेक्सन दोनों ट्राइब्स केल्ट्स को भगा देती हैं, जिसकी वजह से जो एंग, केल्ट्स ने उनको अपना ओरिजिनल प्लेस छोड़कर जाना पड़ता है और वो फिर सेटल हो जाते हैं वेल्श, आयरलैंड एंड स्कॉटलैंड के प्लेसेस पे वो सेटल हो जाते हैं केल्ट्स, जो ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स यानी कि उन्हीं को निकाल दिया भाई। ओके, एंग्लो सेक्सन ने ना अपने जो ये ब्रिटेन था, जिसको हम ब्रिटॉन था, इसको सेवन सॉरी अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, जैसे है Northumbria, Mercia, Wales, Wessex, Sussex, Essex, Kent, East Anglia, ठीक है, ये सभी में डिवाइड कर दिया। और जो सबसे पावरफुल प्लेस था जहाँ पे ये इनकी मोस्टली एक्टिविटीज़ होती थी वो था वेसेक्स। वेसेक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेस है और ये पावरफुल हम बोल सकते हैं पार्ट है जो एंग्लो सेक्सन ने डिवाइड किया था, ब्रिटेन को अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड किया था, कर दिया था, ये पार्ट्स में डिवाइड किया था। ओके, तो एंग्लो सेक्सन में आगे देखेंगे तो उस समय में Anglo-Saxon period में ऑरल literature हुआ करता था ज़्यादातर। तो ये जो they learn how to write from Roman, तो रोमन थे ना यहाँ पे, उन्होंने जो Anglo-Saxon period की जो ट्राइब्स थी उन्होंने लिखना पढ़ना ये कहाँ से सीखा, ये रोमन से ही सीखा था। रोमन मिशनरीज जो मिशनरीज थे उन्हीं से ही सीखा था। जो रोमन्स ने इनको अल्फ़ाबेट्स दिए। ऐसा माना जाता है Anglo-Saxon period में 400 मैनुस्क्रिप्ट्स थे। ओके, तो ये स्लोली स्लोली इन्होंने लिखना शुरू कर दिया। तो एपिक पोइट्री भी लिखी, रिडल्स भी लिखे, सरमन्स, बाइबल्स की ट्रांसलेशन भी मिलती है और क्रॉनिकल्स भी लिखे इस टाइम ऑफ पीरियड अगर हम literature की बात करें, ठीक है। उसके बाद आगे हम बात करेंगे फेमस जो राइटर्स हैं, जैसे विट्सित। विट्सित क्या जी, ये एक वर्क है not completed, find in parts. ये जो वर्क है ये कंप्लीटेड नहीं है विट्सित, ये पार्ट्स में मिला है हमें work. One of the earliest surviving Anglo Saxon poems, ये एक पोइम है, पोम है जो एंग्लो सेक्सन की सर्वाइविंग पोइम है, सर्वाइविंग है बट not complete, ये कंप्लीट नहीं है। ओके, ये ऑटोबायोग्राफिकल है, ये एक ऑटोबायोग्राफिकल वर्क बोल सकते हैं और इसमें हमें जर्मैनिक वर्ल्ड के बारे में पता लगता है। ओके, then आ जाता है beowulf. It is a very important work, इसको डिटेल से भी हमें पढ़ना चाहिए because it is very famous work of this period, Anglo Saxon period. Okay, जिसको oldenglishliterature का बहुत फेमस वर्क माना जाता है। ये कंप्लीट वर्क है, मगर कंप्लीट है मगर इसमें भी एक हम कमी है कि वे इसका हमें ऑथर नहीं पता, ये लिखा किसने है भाई। इसको इंग्लैंड का नेशनल एपिक भी माना जाता है। ये longest and most important poem है Anglo-Saxon पोइट्री की। ओके, ऐसा ये जो फर्स्ट टाइम में अपीयर हुई थी, it appears in Nowell Codex. Nowell Codex में ये मिलती है और इसमें 3182 लाइंस हैं। beowulf है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है।
इस चैनल पे आपको इसकी जल्द ही वीडियो भी प्रॉपरली मिल जाएगी, सब कुछ आपको डिटेल से इस beowulf के बारे में मिलने वाला है। ओके, देन आ जाता है डोयर। डोयर क्या है? ये भी एक पोइम है जो 42 लाइंस की है। ये बताती है complaints of the minstrel who have been a supplanted by a rival from her service. तो ये कंप्लेंट है एक मिनिस्ट्रल की जिसको सप्लेंटेड कर दिया गया है by the revival of his service, जो उनकी सर्विस से, इसके बारे में ये भी एक पोइम है, 42 लाइंस की ये पोइम है डोयडर, ये भी आपने याद रखनी है। देन Anglo-Saxon period में इंपॉर्टेंट पोइट्स की बात करिए, हमने पोइम्स की बात की ना पहले, तो अब पोइट्स की बात करें। कैडमन एंड आसन वुल्फ ये बहुत इंपॉर्टेंट पोइम पोइट्स हैं anglo-Saxonperiod के, तो इनके बारे में आगे भी डिस्कस करेंगे। तो anglo-Saxonperiod के ना फोर ये important we can say collections we can say, number one पे आ जाता है बुक्स है एक्स्टर बुक, देन है जूनियस मैनुस्क्रिप्ट, देन है Vercelli book, then Nowell Codex. Nowell Codex में हमने देखा था ना, नोवेल कोडेक्स में uh, क्या आया था, ये नोवेल कोडेक्स में ही मिली है हमें beowulf, उसका ये है तो पोइम यानी कि ये नोवेल कोडेक्स में आ, आती है, उसके अंडर ही ये पब्लिश होती है। तो ये इंपॉर्टेंट मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं, ये जो चारों हैं, एक्स्टर बुक है, जूनी जूनियस मैन्युस्क्रिप्ट है, वर्सिली बुक है, नोवेल कोडेक्स है, ये क्या है, मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं। तो ये ज़्यादातर जो वर्क्स हैं इनके राइटर्स ने राइटर्स ने अपना नेम मेंशन नहीं किया वर्क्स पे। ओके, तो एक्स्टर बुक की अगर बात की जाए तो इसमें it is a consist as a tenth century codex, इसको टेंथ सेंचुरी का कोडेक्स माना जाता है। इसमें हमें anglo-Saxonperiod की पोइट्री के बारे में बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलती है एक्स्टर बुक में। देन जूनियस मैन्युस्क्रिप्ट में ये कैडेमन मैन्युस्क्रिप्ट के नाम से भी इसको जाना जाता है। इससे हमें बाइबल के नैरेटिव्स और क्रिश्चियनिटी के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है जूनियस मैन्युस्क्रिप्ट से। देन अ वर्सिली बुक, ये क्या है, ये पोइट्री और प्रोज वर्क है इस वर्क में। नोवेल कोडेक्स क्या है, इसमें beowulf मैन्युस्क्रिप्ट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना है। ये कौन से मैन्युस्क्रिप्ट में आती है, ये beowulf वो आती है नो, नोवेल कोडेक्स में। तो इसमें पोइट्री भी है और प्रोज भी है और इसमें फेमस वर्क है beowulf. Okay, anglo-Saxonperiod में आगे हम कैडेमन है, जो कैडेमन है oldenglishliterature first poet माना जाता है, जो oldenglishliterature first poet whose work now survive, ये वो पोइट हैं जिनके वर्क आज भी अवेलेबल हैं, सर्वाइव करते हैं, कैडेमन है। देन एसिन वुल्फ, ये क्या है, ये एंग्लिकन पोइट हुए हैं। और बेड भी ये इन्होंने, हमने पहले बात की थी एक्लियास्टिकल हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश, वो हमने पढ़ा था ना, हमने पढ़ा था एक्लियास्टिकल, ये पढ़ा था ecclesiastical history of English people, ये बेड ने लिखा था। तो ये भी इम्पॉर्टेंट राइटर है इस टाइम का। तो Alfred the Great, the Alfred the Great भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, जो किंग ऑफ वेसेक्स थे, उन्होंने, उनका बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल है literature के ऊपर हम देखें तो ये जो अल्फ्रेड the king था, उन्होंने ऑर्डर किया कि जो जितने भी स्कूल्स हैं वो उनको ओल्ड इंग्लिश में ही आ, मतलब स्टडी टीच किया जाए बच्चों को। और उनके उन्होंने क्या है जी बहुत वर्क भी ट्रांसलेट करवाए, जैसे लैटिन से इंग्लिश में ट्रांसलेट करवाई थी, करवाए थे बहुत सारे वर्क। एंग्लो सैक्सन क्रॉनिकल्स भी लिखी गई थी इनके टाइम ऑफ पीरियड में, अल्फ्रेड the great के पीरियड में। तो इस वर्क में, इस पीरियड में देखें तो हीरोइक पोइम्स लिखी जाती थी, रिलीजियस पोइम लिखी जाती थी, personal poems, love poems, chronicles, sermons, riddles लिखी जाती थी। तो बैटल ऑफ आ माल्डन ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है, जो कि बैटल ऑफ माल्डन ये एक हीरोइक पोइम है और इसका स्टार्टिंग मिसिंग है, एंडिंग के भी कुछ पार्ट मैन्युस्क्रिप्ट मिसिंग है, मगर फिर भी ये इंपॉर्टेंट है because it is a heroic poem of this age period. Okay, then आ जाता है एलिजिक पोइट्री भी लिखी गई, जिसको हम विजडम पोइट्री भी बोलते हैं। इसमें कौन कौन से आ जाते हैं? The Ruin, the Wanderer, the Seafarer, the Wise Lament, the Husband Message, ये सारे एलिजिक पोइट्री के अंडर आते हैं ये वर्क। तो Alfred the Great also wrote, दो अल्फ्रेड the great थे उन्होंने भी वर्क लिखा जिसमें आ जाते हैं the Panther, the Whale, the riddles, उन्होंने रिडल्स भी लिखे जिसको हम पहेलियाँ बोलते हैं। ओके, देन रिलीजियस पोइम्स भी लिखी गई इस टाइम पे। रिलीजियस पोइम में the dream of the rood ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये the old surviving English poem in the form of vision और ड्रीम, तो ये इंग्लिश लैंग्वेज की, ओल्ड इंग्लिश लैंग्वेज की विजन और ड्रीम में लिखी हुई फर्स्ट सर्वाइविंग पोइम है the dream of the rood. Then the Christ and Satan भी, ये भी वर्क है। इट इज़ एन अनटाइटल, इसका प्रॉपरली कोई टाइटल नहीं है। रिलीजियस पोइम है। इट इज़ इन्फ्लुएंस्ड बाय, ये क्या, ये इन्फ्लुएंस था ये जो वर्क है क्राइस्ट एंड सेटन, ये जो सेंट वुल्फ का स्कूल था उसके उस बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थी। तो जो सेंट वुल्फ था फर्स्ट एंग्लो सैक्सन पोइट थे टू साइन his work. तो सेंट वुल्फ के अगर बारे में हम बात करें, ये वो पोइट हैं जिन्होंने, वो फर्स्ट पोइट हैं जिन्होंने अपने वर्क के बाद वो अपना साइन करते थे, ओके, नाम लिखते थे।
ठीक है, जो सेंट वुल्फ थे उन्होंने चार पोइम्स लिखी। चार पोइम्स में कौन कौन सी, एक तो है Christ, Juliana, Elena and the fate of the apostle. ये फोर पोइम्स हैं जो रिलीजियस पोइम के अंडर आती हैं, सेंट वुल्फ ने लिखी हैं। ओके, Anglo-Saxon period में पोइट्री में एलिट्रेशन, सिमली, मेटाफर यूज किया जाता था, राइमिंग नहीं होती थी Anglo-Saxonperiod की पोइट्री में। उसके बाद अगर आए प्रोज के ऊपर तो ज़्यादातर ट्रांसलेशन ही की गई है इस टाइम में लैटिन से ओल्ड इंग्लिश में, जिस जैसे बाइबल हो जाता है और क्रिश्चियनिटी से रिलेटेड बहुत सारे वर्क को ट्रांसलेट किया गया है लैटिन से इंग्लिश में। अल्फ्रेड द ग्रेट का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है इसमें, क्योंकि उन्होंने बहुत ज़्यादा इस उनके रेन में बहुत ज़्यादा ये काम हुआ। तो आगे हम बात करें डेन्स ऑफ वाइकिंग, तो अब हम बात कर रहे थे एंग्लो सेक्सन की, है ना। एंग्लो सेक्सन की बात कर रहे थे तो बहुत अच्छा चल रहा था भाई सब कुछ, literature भी फ्लरिश हो रहा था, इतना ज़्यादा नहीं अटैक्स हो रहे थे, है ना। तो ये वाइकिंग अटैक करना शुरू कर दिया भाई एंग्लो सेक्सन पे, ठीक है, ये इन ट्राइब्स के। बट तो Danes of Viking attack on Saxon but defeated by, मगर आए ये, मगर अटैक किया इन्होंने, मगर जो एंग्लो सेक्सन ने उन्होंने क्या किया, इनको भगा दिया, हरा कर भगा दिया इनको। तो उसके बाद क्या होता है 1066 एडी में तो 7000 सोल्जर आते हैं इंग्लैंड में समुंदर के रास्ते से। तो इनका लीडर था विलियम फर्स्ट नाम से जाना जाते हैं। और जो उस समय जो एंग्लो सेक्सन किंग था उस वो था हेरोल्ड गोल्ड गोल्डविंसन सेकंड, ठीक है। इनमें जो लीडर था यानी कि जो सोल्जर आते हैं विलियम फर्स्ट आता है, और एंग्लो सेक्सन का किंग आपने ये याद रखना वो है हेरोल्ड गॉडविंसन है सेकंड। वे इन दोनों में लड़ाई होती है, और लड़ाई कौन सी होती है, बैटल ऑफ हेस्टिंग। इन दोनों के बीच में जो लड़ाई हुई थी उसको हम बैटल ऑफ हेस्टिंग के नाम से जानते हैं। और इसमें जो हेरोल्ड गोल्डविंसन है वो मारा जाता है, जिसकी वजह से यानी कि विलियम फर्स्ट वो कंकर कर लेते हैं, इंग्लैंड पे जेतु बन जाते हैं, बन जाते हैं, जिसको विलियम फर्स्ट को विलियम द कंकर भी बोला जाता है। तो उसके बाद आता है एंग्लो नॉर्मन पीरियड। पहले Anglo-Saxonperiod, क्योंकि उनका जो राजा मारा जाता है यानी कि हेरोल्ड गोल्डविंसन मारे जाते हैं, तो Anglo-Saxonperiod का यहीं पे खात्मा हो जाता है और फिर शुरू होता है एंग्लो नॉर्मन पीरियड। तो नॉर्मन अपने साथ लेके आए थे फ्रेंच लैंग्वेज। तो विलियम फर्स्ट के समय से, क्या हुआ, order to stop old English language in school. तो मगर क्या हुआ, तो इस विलियम फर्स्ट ने क्या किया, उन्होंने स्कूल ऑर्डर दे दिया कि स्कूल में ओल्ड इंग्लिश लैंग्वेज में इस लैंग्वेज के थ्रू नहीं टीच किया जाएगा। तो this is all about Anglo-Saxon period. जितना भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे मैं बहुत अच्छे से आपको समझाने की कोशिश की है। I hope मेरी ये कोशिश आपको पसंद आएगी, आपको हेल्प होगी। Thank you for listening me. God bless you for your exam. Best of luck.